Loki issue three, king no more, what a nightmare. अभी बस में एक औरत बैठी रहती है। ये सब बहुत कंफ्यूजिंग होगा। पहले लेडी, अजीब है ना पुलिसों की पार्टी। वेट्रेस, मुझे पता नहीं था कि पुलिस भी पार्टी करते हैं। वही तो, चलते हैं यहाँ से। ये loki की कहानी होनी चाहिए, है ना? ना ही किसी दुखी महिला जो बस से कहीं जा रही अपनी बीवी को याद करके, उस डर से जो nightmare ने उसे पिछली रात दिया था। ये भूतों का शादीशुदा लोगों के पीछे जाने में क्या मजा आता है, समझ नहीं आता। वेट्रेस, ओह माय गॉड, ये कितना लाजवाब है। हाँ पता है, मेरा पार्टनर भी हमेशा कहता है मैं अपने पापा पे गई हूँ। मेरा नाम रॉबिन है। मेगन तुम्हारी पार्टनर है? अब पार्टनर बोले तो पुलिस में है। वैसे क्या तुम यहाँ डांस कर सकती हो? बिल्कुल, उसके बाद मुझे नौकरी से निकाल दिया जाएगा, तुम क्या ऐसा चाहती हो? फिर वो चली जाती है। Last stop. हाँ मुझे पता है कि बाद में ये बहुत ज़रूरी होगा, पर माफ़ करना, फ़िलहाल मैं फोकस करने की कोशिश कर रहा हूँ। तभी loki के पीठ में कोई तलवार भोंक देता है। loki नीचे गिरा हुआ, उसके सामने टेबल पे एक ब्लू कलर की लड़की और लड़का रहते हैं। हमेशा की तरह मैं खुद को कुछ ज़्यादा ही समझ लेता हूँ। हाँ माफ़ करना बच्चों, पर क्या तुम ये फिर से दिखा सकते हो, थोड़े आराम से, समय लेकर और तरीके से? तभी लड़का बोलता है, समय का कोई क्रम नहीं होता, तुम्हारा ये आदम पदार्थ बोध मन बस सच्चे आयाम को समझ नहीं सकता।
हाय, मैं नाउ हूँ और ये जो चुप नहीं हो रहा वो टेन है। हम लोग इटर्निटी के बच्चे हैं।
बहुत खूब, इटर्निटी के बच्चे हैं, वो भी कुछ होते हैं, और जो अब तक पता नहीं क्यों एसगार्ड की लाइब्रेरी में छुपे हुए हैं, जिसे तुम अहंकार पूर्वक एसगार्डियन लाइब्रेरी कह रहे हो, लेकिन यह सब जानने वाले हॉल की एक शाखा है जो सर्वशक्तिमान शहर में सिर्फ एक संरचना है, ईश्वर का नेक्सस।
मेरे भाई का कहने का मतलब ये है कि हम लोग तुम्हारे घर में नहीं बल्कि तुम हमारे घर में हो और हमारा घर है द हाउस ऑफ आइडिया।
तभी वो एक बड़े से हॉल में प्रवेश करता है, जिसे देख कर loki चौंक जाता है। जल्दी से कुछ अच्छा बोलना होगा ताकि ये लोग मुझे बुर्बक ना समझे। ये तो लाजवाब है। योटनहाइम, दैत्यों का घर। नहीं, जिन जंगलों को तुम खाली करने की बात कर रही हो वहाँ पहाड़ी दानव अपना शिकार ढूंढते हैं। उनकी झड़प पहले से ही राजा loki के साथ है, और अब तुम उनका खाना भी छीनना चाहती हो। तभी लेडी जायंट,
पर वहाँ खेती करने से सबको भोजन मिलेगा मेरे प्रभु।
यहाँ के निवासी खेती नहीं करते, वो शिकार करते हैं। महाराज loki ने खुद मुझे भाग्य देखने का तोहफा दिया है। तुम अपना स्वभाव नहीं बदल सकते। अगर तुम खेती किए तो बर्बाद जाएगा और तुम्हारा परिवार मर जाएगा। अगर तुम्हें कुछ खाना ही हो तो शिकार करो और खाओ, बस काफ़ी है।
इसी पे डार्क फ्रॉस्टी, मैं ये कह रहा था मेरे आका, पर उसके पास तो एक बच्चा है। ये बच्चा क्या होता है? तुम्हें मेरे फैसले पर संदेह है डार्फ? ये मत भूलो कि जहाँ तुम हारे थे तब मुझे बनाया गया था। नहीं, मैं, मैं तो बस, मैं हूँ महान फ्रॉस्टी जॉटनहाइन से, महाराज लोकी का सबसे खास। मेरी भुजाएं यग्ड्रासिल की टहनियों से बनी है और मेरी आंखों में नॉर्म स्टोन्स हैं। मैं महाराज का आवाज़ हूँ और तुम उनके पालतू, समझे? अच्छी तरह से मेरे आका। हाँ तो किसकी कहानी थी ये?
सभी की, वो कोई भी जो थोड़ा हीरोगिरी करते हो, जाने अनजाने में उनके चाहने वालों ने लिख दिया, जो अब अनंत काल तक रहेगा। वे तुम्हारे सामने Thor की किताबें हैं।
ज़्यादातर तो पिक्चर्स हैं, वो भी बकवास। और ये किसकी है? इसे देखकर तो लगता है कि ये मेरे भाई से भी ज़्यादा कहानियाँ हैं।
वो स्पाइडरमैन की।
अच्छा, उसकी तो बल्ले बल्ले। अरे ये तो देखो, इतनी लिखी हुई कहानियाँ किसकी हो सकती है? ओह, ये सब wolverine की किताबें हैं। मुझे समझ नहीं आ रहा, मैं तो wolverine से काफ़ी बड़ा हूँ। ये सब हीरोज की एक ही जीवन काल में इतनी कहानियाँ।
ओह, उसके लिए हम हैं ना।
अच्छा, तो कीमत क्या है?
ये एक सौदा तो है, लेकिन हम वही चाहते हैं जो तुम चाहते हो।
हमने आपकी मनोकामना सुनी है जॉटनहाइन के महाराज लोकी, जो अब किसी के देव नहीं हैं। सबसे पहले बहुत बुरा लगा, और दूसरी बात, अगर तुम्हें पता है ही तो मैं अब कुछ नहीं चाहता। मैं एक राजा हूँ और अच्छा खासा हीरो भी, इसलिए तुम क्या कर सकते हो?
वही जो हमने और हीरोज़ को दिया है, ज़्यादा समय। खाली पन्ने तुम्हारे किताबों के लिए जो है वो तो रहेगा ही, उसी के बीच में जहाँ कहीं।
तो तुम कहना चाहते हो कि Thor, स्पाइडरमैन सब यहाँ आए थे सौदा करने?
सबके लिए अलग रहता है। बहुतों को तो याद भी नहीं रहता कि हम मिले, पर हमें सबकी सुननी पड़ती है, कभी ख्वाब में, कभी दुआ में।
कभी तो चीख चीख कर भी।
किसी के लिए तो ये काफ़ी ज़रूरी रहता है। कोई भी, यहाँ तक कि आसगार्डियन भी जितना हीरोगिरी दिखाते हैं, जितना दिखाना चाहिए उतना एक उम्र में नहीं कर पाते।
अच्छा जल्दी दिखाओ।
दूसरों के लिए हम उनकी ज़िम्मेदारी की भावना से विनम्र थे। उन्हें बलिदान के लिए और अधिक समय दिया, एक मौका, शायद सभी को बचाने के लिए, लेकिन औरों के लिए? उनकी दिली इच्छा, उन्होंने सज़ा के लिए और समय मांगा।
सुन के लग रहा है ये मेरा वाला wolverine होगा। अच्छा तो बताओ, मेरी दिली इच्छा क्या है?
आज़ादी, अपनी सफलता से। तुम्हें पता है कि वे उस आदमी के बारे में क्या कहते हैं जिसे अचानक वो सब कुछ मिल जाता है जिसकी वो कभी कामना करता है?
वो ज़िंदगी से उब जाता है। अच्छा चलो तो अब चालू करते हैं, शुरू किया जाए ये खेल। तुम्हें कैसे पता कि ये? अच्छा नौटंकी बंद करो, हर चीज़ एक खेल है। मुझे क्या करना होगा? कोई मकड़ी मारनी होगी या Thor के चेहरे पे है ये वो?
अच्छा बताओ, तुम्हें तलवारबाजी आती है?
अब क्या ही कहूँ, महान बाल्डर को मारने में मेरा ही हाथ था।
उसकी मौत तलवार से हुई थी?
कह सकते हैं।
शतरंज खेल लेते हो?
कितना मुश्किल ही होगा। मैं एक मोहरा प्रतीत होता हूँ तो हर कोई हमेशा ऐसा ही महसूस करता होगा। अच्छा जल्दी बताओ, ये चल क्या रहा है? बॉय, ये खेल दिमाग और दम दोनों का है इस और इसका परिणाम लड़ाई के माध्यम से होगा, जबकि हम खुद खिलाड़ी भी हैं और खेल भी। तो शुरू किया जाए। चलो शुरू करते हैं। मैं मोहरे के रूप में मरा, रानी के रूप में मारा भी, और भी कई बार। मैं बाइशॉप के रूप में भी मारा, जो थोड़ा अच्छा लगा। बदमाश के रूप में मारा भी गया। मुझे कभी समझ नहीं आया कि महल को तलवार से कैसे गिराया जाए। और अंत में मैं एक राजा के रूप में विजय के लिए तैयार हुआ। चेकमेट। मैं बेकार का सोच रहा था कि बहुत मुश्किल होगा ये। दरवाजे पे नॉक होते ही एक दंपति उसे खोलते हुए। दंपति, मेगन बेटे सबसे ठीक है? मेगन, क्या रॉबिन यहाँ है? वो वो यहाँ आया भी था? बेटे ये रॉबिन कौन है? मतलब कि सब सच है। बिल्कुल, भगवान शैतान सब होते हैं, अगर तुम्हें लग रहा है तो। तो ये बिल्कुल सच है। कोई और कुछ भी बोले तो भरोसा मत करना। औरत, अरे बेटे फिलिप्स मुझे सही नहीं लग रहा, इसके लिए जाओ चाय ले आओ। मेगन धीरे से कुछ बोलती है। औरत, क्या कहा तूने बेटे? मेगन, मैं पूछी थी क्या पापा अब भी शिकार करते हैं? loki, अच्छा खेल लेते हो, पर अगर Thor को हराना चाहते हो तो और मेहनत करना होगा।
ओह, हम लोग Thor के साथ नहीं खेलते। आखिरकार वो तो Thor है।
चलो अब जल्दी इसको ख़त्म करते हैं, अचानक से मेरा सर चकरा रहा है।
ठीक है, ये किताब पे साइन कर दो। उसके बाद तुम्हारे पास समय ही समय होगा अपना राज करने के लिए।
अच्छा, अगर मैं कहीं और रहूं और यहाँ मेरी ज़रूरत हुई तो?
तो तुम यहाँ होंगे।
और अगर मेरी ज़रूरत कहीं और हुई तो?
तो तुम वहाँ होंगे।
तभी मेरा सर चकरा रहा है। तुम्हें तो पता होगा ही कि समय यहाँ का बिल्कुल अलग है।
कहानी है ना ये? क्या अब तुम कहानी के देव नहीं हो?
वो पता लगा लेंगे।
नेगेटिव, हाँ हाँ पता है कि ये साइन करना कभी मेरे लिए सही नहीं रहा, पर अब करूँ भी क्या, काफ़ी बोर हो रहा हूँ और मैं loki हूँ। तभी वो वहाँ से कहीं गायब होता हुआ, ये तो हो गया।
तब तो बिल्कुल नहीं लग रहा था जब वो तुम्हें मार रहा था। सौदा तो हो गया। अब loki की किताबें हीरो की कहानियाँ और उनके मौत की तरह लिखी जाएगी। ऐसी कहानी जहाँ से वो भी कुछ नहीं कर सकता।
तभी loki में पानी से निकलते हुए, कोई है? कहाँ हूँ मैं? ऐसा लग रहा है जैसे किसी ने मेयोनेज़ में सर पे दे मारा हो। मुझे कुछ याद नहीं आ रहा, मैं जरूर कोई, आहा शर्ट काफ़ी अच्छा है। अब याद आया, मैं टोनी से मिलने आया था। क्या मैं उसे मिल चुका हूँ? सही से याद क्यों नहीं आ रहा? ये भी अजीब इंसान है, खुद को राजा नहीं कहता पर बड़ी इमारतें बहुत पसंद हैं उसे। कितना कठपुतला बेच लेता होगा ये, जितनी बार दुनिया बचाता होगा। हीरोगिरी सबको आती नहीं, इसकी जाती नहीं। ये डायलॉगबाजी को इग्नोर करना, मुझे लग रहा है कि सूरज ढल रहा है और मुझे नहीं लगता कि ये शुभ समाचार है। तभी पीछे से आवाज आती है, loki झूठे आस्तीन के सांप। ओह हेलो, तुम फिर से? मुझे पता था कि तुम निशाचर होगे। यहाँ तुम्हारी कोई सेना नहीं है और ना ही Thor. और फिर भी हमेशा तुम्हें हराया है, ज़्यादातर तब जब मैं निहत्था बच्चा था। क्या वाकई बच्चे थे? मैं तो कुछ और ही सुना, हालांकि मैं देखा नहीं। हे भगवान, ये जान गया क्या? क्या ये जान गया? क्या सबको पता चल गया? मेरी दृष्टि में साफ दिख रहा कि झूठ बोलने वाले देव किससे डरते हैं? सच से। ऐसा सच जो वो खुद से छिपा रहा। ये काफ़ी तेज हो गया है या इसे मैंने आने दिया? ये कुछ ज़्यादा ही सही होगा सच होने के लिए। तुम्हारा बच जाना, तुम्हारा हीरोगिरी, दिमाग भी आखिरी मौके पे खेल खेल जाता है और खेल खेलने में तुमसे अच्छा कौन होगा लॉफी सन। अब खुद से झूठ बोलना बंद करो और सच ये है कि तुम कभी लॉफी के चपेट से बाहर नहीं आ पाए। ये सब मेरे प्लान का हिस्सा है, हमेशा ही मेरे पास प्लान होता है ना। तभी वो कहीं गिरते हुए, अभी के लिए तो कोई योजना जरूरी होगा।